अपने विधायक पुत्र आकाश विजवर्गी द्वारा इंदोर नगर निगम के अधिकारी की बेट से टाई के मामले पर वीजेबी के राष्ट महासाची केलाश विजवर्गी का एक बयान सामने आया है केलाश जी ने कहा यह काफी दुर्भा के पूर्ण है आकाश विजवर्गी और निगम के कमिशनर दोनों ही कच्चे खिलाड़ी दोनों ने गलत धंग से पूरी घटना को निप्टाया मीडिया की रिपोर्ट सके नुसा उन्होंने कहा मुझे लगता है कि अधिकारियों को अह मुझे लगता है नगर निगम के द्वारा भी और आकाश जी के द्वारा भी दोनों कच्चे खिलाड़ी है पहली बात तो यह कि जन प्रतिनी जी का फोन आए तो अधिकारियों को सुनना चाहिए एहंकार नहीं रखना चाहिए क्योंकि हमेशा मेरा इतने 30-40 साल का अनुभव है कि जन प्रतिनीदी और अधिकारियों के बीच में टकराहट इसलिए होती है कि वो फोन पर रिस्पास भी देंगे मिलेंगे नहीं और इसी कारंट टकराहट होती है कि आने के बाद जो मेरे को भी जानकारियों जो इस्ति प्रकार की थी कि अधिकारियों ने फोन नहीं उठाया पहले के जिया था कि हम गेंग नहीं भीजेंगे इसको टाला जा सकता भाईशव में इसकी पुन्रावरती नहीं हो इस बात कि हम सब को चिंदा करना चाहिए मुझे गल्ची दिखती है मैं पार्शद रहा मेर रहा इस्विभाग का मंत्री भी रहा साधरन का मांसुन के दोरान हम मेरी सर्कुलर निकाल देते हैं कि कोई भी रहवासी छेस्टर का तोड़ फोर नहीं हो प्रेदी कोई जरूरी हो तोड़ फोर करना तो नगर निकम को भी वेकल्पिक इस्थान जिसका मकान हम तोड़ रहे हैं उसको तेना चाहिए मैं समझता हूँ शायद इसमें इस बात का ध्यान नहीं रखा गया मैं मुख्यमंतिजी से कहूँगा वो भी नए-नए है कि सुभाग के मंत्री भी नए-नए है शायद उनको इस बात की जानकर नहीं होगी कि मान्सुन में इस प्रकार के आवासी मकानों को तोड़ा नहीं जाता है यदि तोड़ना हो बहुत ही आवश्यक हो तो वहां पर रहने वाले लोगों के लिए वेकल्पिक इस्थान पार टाइम बें नगर निगम के और से करना चाहिए ये सामान ने परंपरा रही है नगर निगम के और से और मान्सुन में दो तोड़ा गया एक प्रश्णवाचक्चिन ने इस प्रकार का सब्कुलर अगर